हेलो बच्चों, तो एक और मॉर्निंग व्लॉग के अंदर आप लोगों का स्वागत है। तो आज मैं आप लोगों से बात करने जा रहा हूँ लाइफ लेसन्स के बारे में। तो आज हम लाइफ लेसन सीखेंगे HANUMANJI की ज़िंदगी से। HANUMANJI की ज़िंदगी के कुछ लाइफ लेसन्स हैं, वो आज मैं आप लोगों से डिस्कस करूँगा। देखिए, इस पूरे संसार के अंदर कोई भी नायक या कोई भी महानायक ऐसा नहीं हुआ जिसने असफलता का मुंह ना देखा हो, लेकिन एक ही महानायक ऐसे हैं जिसने आज तक असफलता का मुंह नहीं देखा, आज तक असफलता का मुंह नहीं देखा। ऐसा नहीं है कि उनकी जिंदगी में संकट नहीं आए, उनकी जिंदगी में भी संकट आए, लेकिन सारे संकटों का डट के मुकाबला किया। आज उन्हीं महानायक की लाइफ के बारे में बात करूंगा, उनकी लाइफ से ही हम ये सीखेंगे और अपनी लाइफ के अंदर उतारने की कोशिश करेंगे। तो चलिए बात करते हैं। तो लाइफ लेसन में सबसे पहला लेसन है जो HANUMANJI की ज़िंदगी से हम सीख सकते हैं, वो है हर काम को सबसे पहले आगे बढ़कर स्वीकार करते हैं। कोई भी काम हो, सबसे पहले आगे बढ़कर स्वीकार करेंगे। जैसे रावण ने सीता जी का हरण कर लिया, अब सीता जी को ढूंढने जाना है, कौन जाएगा? सबसे पहले आगे आगे बढ़कर बोलेंगे मैं जाऊंगा, मैं। कौन जाएगा ढूंढने? सबसे पहले मैं जाऊंगा। लक्ष्मण जी मूर्छित हो गए, कौन जाएगा संजीवनी बूटी लेने? सबसे पहले मैं ही जाऊंगा, सबसे पहले। तो यानी हर काम को करने के लिए सबसे पहले खुद आगे बढ़ते हैं, खुद आगे बढ़कर काम करते हैं। स्वीकार करना सबसे पहले काम को आगे करना। लेकिन रियल लाइफ में ऐसा नहीं होता ना। रियल लाइफ में क्या होता है ऐसा? रियल लाइफ के अंदर तो हमको कोई काम देता है तो हम इधर देखते हैं, हम उधर देखते हैं, यार मैं तेरे को तो पता है यार मैं कितना बिजी शेड्यूल में रहता हूँ, यार प्लीज़ तू कर देना इस काम को, यार प्लीज़ यार मैं नहीं कर पाऊंगा, यार मैं बड़ी परेशानी में हूँ, तू प्लीज़ इस काम को कर देना। ऐसी ऐसी बातें करते हैं। यही अपने जो लीडर होते हैं ना, उनके सामने उनके सामने नज़रों को झुका झुक जाती है हमारी, क्योंकि हम काम को करने को स्वीकार ही नहीं कर पाते। तो ये सबसे बड़ा लाइफ लेसन है जो हमको HANUMANJI से सीखना चाहिए कि काम अगर हो तो सबसे पहले स्वीकार करो, दूसरों की नज़रों में आदमी वो ऊपर पहुंच जाता है। तो यही चीज़ है सबसे बड़ी सीख। अब मैं दूसरी अगर लाइफ लेसन की बात करूं तो HANUMANJI में कोई भी काम करते थे हमेशा प्रसन्न रह के करते थे, हमेशा खुश रह के काम करते थे, कोई भी परेशानी है ही नहीं। अगर आप रामचरितमानस उठा के देख लें तो रामचरितमानस के अंदर हर, हर किरदार आपको कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ रोते हुए मिलेगा, लेकिन हमारी जो महानायक HANUMANJI हैं ये कभी आपको रोते हुए नजर नहीं आएंगे।
सीता जी को रावण उठा के ले गया, भगवान श्री राम रो रहे हैं, दुखी हैं। लक्ष्मण को समुद्र पार करना है, वो सोच रहा है कैसे पार करूं, वो दुखी है। राजा दशरथ का देहांत हो गया, सारी रानियां रो रही हैं। यानी कोई ना कोई किरदार आपको रोते हुए नजर आएगा, लेकिन ये हमारे HANUMANJI हैं, ये कभी नहीं, कभी हमेशा मुस्कुराते रहेंगे, कभी रोते हुए ना आपको नजर नहीं आएंगे। पूरे रामायण में अंदर आपको कभी रोते हुए नजर नहीं आएंगे। तो HANUMANJI से यही चीज़ सीखनी चाहिए। और मैं तो कहता ही हूँ कि जिसका मन प्रसन्न है उसके मन के अंदर हमेशा भगवान भगवान बसते हैं, श्री राम बसते हैं। तो हमेशा प्रसन्न रहो। और जो दुखी रहते हैं उनके दुखियों के मन के अंदर, दुखियारों के मन के अंदर चंडाल बसते हैं। तो हमेशा क्या रहो, खुश रहो, मुस्कुराते रहो, बेवजह मुस्कुराओ, खुश रहो। कोई भी कोई दिक्कत हो जाए तो भी खुश रहो, हंसो, क्योंकि हंसोगे तो मुसीबत भी सोचेगी अरे यार मैं कहाँ पर आ गई, हंसो, ये तो हंस रहा है यार, मैं गलती आ गई इस आदमी के पास। तो हमेशा क्या करना चाहिए, हमेशा हमें मुस्कुराते रहना चाहिए। HANUMANJI की यही सीख लेनी चाहिए हमें, जीवन के अंदर कोई भी संकट आ जाए, कुछ भी आ जाए, उसको मुस्कुराते हुए उस संकट को निकालो, क्योंकि संकट की घड़ी जो विधाता ने लिख दी है वो तो रहेगी ही रहेगी। अब आप उसको मुस्कुरा के व्यतीत करो, मुस्कुरा के झेलो, या फिर उसको रो के झेलो। तो HANUMANJI से हमें ये सीख लेनी है कि हमेशा उसको मुस्कुराते हुए ही उसको संकट को निकालना है हमने। और तीसरी सबसे बड़ी सीख मैं आपको बताऊं, कभी अहंकार नहीं किया, कभी अहंकार नहीं किया उन्होंने, हमेशा निरअहंकारी रहे, हमेशा निरहंकारी रहे। कोई भी काम करना हो, कुछ भी हो, ठीक है, तो हमेशा कभी अपने ऊपर अहंकार नहीं किया। सीता जी को ढूंढ के आ गए, भगवान श्री राम ने बोला कि भाई HANUMANJI को कि तुम सीता जी को ढूंढ कर आ गए, आ गए, लेकिन उन्होंने कभी भी अपने ऊपर इस चीज़ का क्रेडिट नहीं लिया। क्या बोला, प्रभु श्री राम आप ही की कृपा है, आप ही की वजह से ही सब हुआ है, तो इसलिए आपकी वजह से ही मैं उनको ढूंढ के आ गया। तो कभी भी अपने ऊपर अहंकार नहीं किया, निरहंकारी कर रहे हैं। हमें भी अपनी लाइफ के अंदर ऐसे ही काम करना चाहिए, कभी भी अहंकार अपने आ, कोई भी अच्छा काम हो, कुछ भी हो, अहंकार नहीं करना चाहिए उसके ऊपर। और उसके बाद उनकी लाइफ लेसन अगर लूँ तो वो कभी भी जो है हमेशा अपनी लाइफ के अंदर उन्होंने ये सोचा कि मेरे को हमेशा गुरु बनाना है, क्योंकि गुरु कभी भी डूबने नहीं देता, कभी डूबने नहीं देता आपको गुरु। अब उन्होंने क्या सोचा कि मुझे गुरु बनाना है, तो सूर्यदेव के पास निकल चले गए। अब सूर्यदेव के पास चले गए तो सूर्यदेव ने कहा कि भाई उनको उनको बोला जाके, उसने HANUMANJI ने बोला कि मेरे को आपको गुरु बनाना है। तो सूर्यदेव ने बोला है मुझे गुरु बनाना है, पहले आया था तो निकल ही गया था मुझको, अब गुरु बना दिया इसने मुझे तो हमेशा मेरे पास रहेगा। तो सूर्यदेव ने मना कर दिया, ना जी ना, तुम्हें मैं तुम्हारा गुरु नहीं बन सकता। लेकिन फिर भी उनको अपना गुरु बनाया, क्योंकि गुरु कभी भी डूबने नहीं देता।
तो यही लाइफ लेसन्स जो है हमें हमेशा HANUMANJI से सीख के रखने हैं, ध्यान रखने हैं और उनकी लाइफ के हिसाब से चलना है। हमेशा आपकी प्रोग्रेस ही प्रोग्रेस होगी। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो, इस वीडियो के अंदर जो HANUMANJI के बारे में मैंने बातें की, इस लाइफ लेसन्स के बारे में बातें की, आपको अच्छी लगी होंगी। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो, नेक्स्ट व्लॉग के साथ। तब तक के लिए ओके, टाटा, बाय बाय।